गैज क्या आपने कभी अपने ब्लॉड को माइक्रिस्कोप के नीचे रहकर देखा है कि वो माइक्रिस्कोप में कैसा दिखता है और क्या आप जानते हैं कि आपका जीव माइक्रिस्कोप में कैसा दिखता है या फिर प्लांट्स सुनलाइट से इनर्जी को अब्जॉब कैसे क दोस्तों बच्पन में साइंस किताब में ब्लॉड के बारे में पढ़ते हैं तो वहां पर हमें ब्लॉड का आकार कुछ इस तरह दिखाया जाता है जबकि हम अपने आखों से देखते हैं तो ब्लॉड हमें कुछ इस तरह लाल दिखाई देता है जो कि लिक्विड फॉर्म में होता है अब ऐसा में हमें समझ में नहीं आता टीचर हमें क्या दिखा रहा है दरसल ब्लॉड का structure कुछ ऐसा ही होता है लेकिन यह एक microscopic image होता है जब आप अपनी blood को microscope के नीचे रखकर 400 गुना जूम करेंगे तो आपके blood के अंदर मौझूद blood cell दिखाए देगा और उसके साथ साथ bacteria और प्रोटोजोंस भी नजर आएंगे और यह सभी blood cell plasma के अंदर होता है जिसे हमें जूम आउट करने पर liquid form में दिखाए देता है दोस्तों हम बच्पन से भी पढ़ते और सुनते आ रहे हैं कि plants हमेशा sunlight के energy से ही अपना खाना बनाता है लेकिन यह कैसा possible है कि plants के पतियों में कोई solar panel लगा होता है दरशल इसमें कोई solar panel नहीं लगा होता है लेकिन यह solar panel के तरह ही काम करते हैं जब आप plants के पतियों को microscope के नीचे रख कर जूम करेंगे तो आपको पतियों के उपर छोटे छोटे holes दिखाए देंगे और इनी holes से होकर sun का energy plants के अंदर जाता है और plants अपना खाना बनाता है लेकिन अगर आप plants के सभी पतियों को तोड़ देंगे तो plants पूरी तरह से सूख जाएगा क्योंकि उनके पास sun की energy absorb करने के लिए कोई भी पतिया नहीं होगा guys paper हमारे जिन्दगी का एहम हिस्सा रहा है इसके बिना हम अपने study को complete ही नहीं कर पाएंगे और दुनिया के सभी लोग policy paper पर ही depend रहता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि paper आखिर microscope में कैसा दिखता है जब paper को microscope के नीचे रखर देखा गया तो paper के उपर सुखी पतियों जैसा कुछ दिखाई दिया क्या आप जानते हैं कि paper का structures ऐसा की होता है दरसल paper सुखी घांस की पतियों से बनाए जाते हैं इसलिए हमें paper के उपर घांस के सुखी पतिया दिखाई देता है जुवान हमारे शरीर का सबसे एहम अंग है जिसे हमें खाने का test पता चलता है और हमें बोलने में भी मदद मिलता है नर्मली जब हम अपने आखों से देखते हैं तो हमें अपनी जुवान बहुत smooth and pink color का नजार आता है लेकिन जब हम अपने जीब को माइक्रोस्कोप के नीचे रगर देखेंगे तो हमारी जीब कुछ इस तरह दिखाई देगा जिसमें बहुत सारे नुखिले काटे होते हैं जो नर्मल आखों से बिल्कुल भी नजर नहीं आते हैं लेकिन अगर हम इसे माइक्रोस्कोप से देखते हैं तो हमें ये काटे क्लियरली दिखाई देगा इंसानों के सरीर पर ये काटे बहुत ही छोटे दिखाए देते हैं लेकिन अगर हम सेर की बात करें तो आपको बिना माइक्रोस्कोप के ही बहुत सारे काटे साफ साफ दिखाए देगा गाइस अगर आप सेविंग करते हैं तो आपने एक चीज ज़रूर नोटिस किया होगा जब आप रेजर से सेविंग करते हैं तो आपके वियर्ड जल्दी से बढ़ जाते हैं वही अगर ट्रीमर से सेविंग करते हैं तो आपका वियर्ड उतना जल्दी नहीं बढ़ता क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है इसे पता करने के लिए जब रेजर्स और ट्रीमर द्वारा कटा हुआ बाल को साइड बाई साड मैक्रोस्कोप के नीचे रकर देखा गया तो रिजल्ट कुछ ऐसा दिखा जिसमें रेजर द्वारा सेव हुआ बालों का कट एकदम सी किसी के चलते ट्रीमर द्वारा कटा हुआ बाल जल्दी से ग्रो नहीं होता आप सबने कभी न कभी ब्लेड का इस्तमाल सेविंग के लिए तो किया ही होगा और कभी कवाल अपनी उंगलियों के नाखुन भी काटा होगा पर क्या आपने इतनी सार्प ब्लेड को मैक्रोस्को उसे देखेंगे तो कुछ इस तरह दिखाए देगा जिस पर बहुत सारे क्रैक्स आचुके होते हैं जिससे वो ब्लेड खराब हो जाता है और थोड़ी सी यूज करने के बाद हमें नए ब्लेड जैसा सेविंग इक्सपरियंस नहीं मिलता है स्पॉम के बारे में भला कौन नहीं जानता ये सब आपने स्कूल में साथा क्लास में ही पढ़ा होगा कि स्पॉम एक मेल रिप्रेड़क्टिब सेल है जो फीमेल के कंटेक्ट में आने के बाद पर्टिलाइज होकर बच्चा पैदा होते हैं नर्मली आँखों से देखने पर स्पॉम प्लाजमा के फॉम में दिखते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये स्पॉम मैक्रस्कोप में कैसा दिखता है ये बंदा अपने स्पॉम को मैक्रस्कोप के नीचे रख कर देखा और इंताहाई जूम किया तो स्पॉम कुछ इस तरह दिखाई दिया, जिसमें बहुत सारे छोटे-छोटे सेल्स थे, जो इधर-उदर भाग रहा था, और इसमें से आप कुछ abnormal सेल को भी देख सकते हैं, जो एक arm सेल के मुकाबले कमजोर लग रहा है, और एक सेल जिसका सिर्फ टेड़ा है, और दूसरा जिसका पूछ ब अब इन लाखों सेल में से कुछ सेल naturally abnormal होते हैं, लेकिन pregnancy के आखरी स्टेज तक वही सेल पहुंचते हैं, जो इन सभी में से सबसे healthy and strong होता है दोस्तो बर्प कितना ठंडा होता है, ये तो आपको पता ही होगा, जो जमने के बाद अपना खुद का layer बना लेता है, जिस पर आप चल भी सकते हो, लेकिन कि आपने कभी सोचा है कि बर्प आखिर microscope में दिखता कैसा है, तो जब इसे microscope के नीचे रहकर देखा गया, तो बर् आखे हमारे शरीर का कितना important part है, ये तो आप सभी जानते होंगे, इसके बिना दुनिया कैसा होगा, हम अंदाजा भी नहीं लागा सकते, लेकिन तब क्या होगा, जब हम अपने आखों को microscope के नीचे रहकर देखेंगे, आपको यकीन नहीं होगा, microscope से देखने पर आखों के अंदर एक अलगी दुनिया दिखाई देता है, मानों आप किसी space में हो, हमारे आखों के इरिज साप साप दिखाई देता है, जिस पर कई सारे गड़े हैं, और उसके बीच में एक black hole है, जो असर में black hole नहीं, बलकि आखों का lens होता है, जिसे हम एक रुरी नहीं के लोकि अर नेहीं, चुरी तकी रूरी नहीं चुरी बेहां, चुरी उरमी ओटिफ दिखाई रहां भर राखों के रहां यद्याए हैंचिए टेजों के लिए हैं, एक रहां टूर जिए चाहर लोगका बास्टय बेड़े, तर भीशा टुरी बेड़े, ट